नमस्कार दोस्तों, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही क्रिस्पी Aloo bhujia सिर्फ पाँच मिनट में बनाकर तैयार करेंगे। तो आइए दोस्तों, इसे बना लेते हैं। इसके लिए मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं। इनको हमें सबसे पहले कद्दूकस करना है। तो इसके लिए मैंने ये कद्दूकस लिया है और इससे हम आलूओं को अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। आलू के टुकड़े इसके अंदर नहीं रहने चाहिए, बस हमें इस बात का ध्यान रखना है। तो मैंने एक आलू को कद्दूकस कर लिया है, मैं आपको दिखा देती हूँ। और इसी तरीके से सभी आलूओं को हम कद्दूकस कर लेंगे। और अब हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। तो मैं इसके अंदर सबसे पहले डाल रही हूँ नमक। नमक आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। साथ में इसमें डाल देंगे kala namak. तो मैंने एक छोटा चम्मच इसके अंदर kala namak डाला है। साथ में एक छोटा चम्मच इसके अंदर lal mirch डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच haldi, एक छोटा चम्मच garam masala, एक छोटा चम्मच पिसी हुई kali mirch डाल देंगे। और साथ में इसमें दो चुटकी hing डाल रही हूँ। hing से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैं चम्मच से इस तरीके से जगह बना दे रही हूँ, क्योंकि अब मैं इसके अंदर डालने वाली हूँ तेल। तो हम इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे। तो मैंने एक बड़ा चम्मच इसके अंदर तेल डाला है। तेल डालने से जो हमारी भुजिया है वो ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस इस बात का ध्यान रखें कि आलू के टुकड़े इसमें नहीं रहने चाहिए, अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो मैंने आलूओं को मसालों के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसके अंदर besan डालेंगे। तो मैं इसके अंदर एक cup besan डाल रही हूँ। besan को हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा कर कर डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। अगर इस टाइम आपको लगता है कि आलू बहुत ज़्यादा चिपक रहे हैं तो आप हल्का सा हाथ में तेल लगाकर भी इसे मिक्स कर सकते हैं। और मैंने आलू के अंदर besan को बहुत ज़्यादा नहीं डाला है, आलू की मात्रा ज़्यादा रखी है। इससे जो भुजिया का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा, उसमें आलू का टेस्ट ज़्यादा आएगा। तो मैंने पूरा एक cup besan आलू के अंदर डाल दिया है और अब हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारा जो ये आलू besan का मिक्सचर तैयार है। तो अब हम भुजिया बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले मोल्ड लिया है, बाद में मैं आपको बिना मोल्ड के भी भुजिया बना के दिखाऊंगी। तो इसके लिए जो हमने ये वाली प्लेट ली है, इसको हम अच्छे से पहले तेल से चिकना कर लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से चिकना कर लिया है और अब हम इसको अंदर की साइड लगा देंगे और फिर इसे भी हम अच्छे से तेल से चिकना कर लेंगे। और अब जो हमने besan और आलू का मिक्सचर बना के रखा है उसमें से थोड़ा हिस्सा हाथों में लेंगे, लेकिन हाथ को पहले चिकना कर लेंगे ताकि ये जो मिक्सचर है वो हाथों में चिपके ना, और उसे इस तरीके से लंबा कर लेंगे। और अब मैं इस मिक्सचर को इस मोल्ड के अंदर डाल दूंगी। तो मैंने मिक्सचर को इस मोल्ड के अंदर डाल दिया है और अब हम ऊपर से इसे अच्छे से बंद कर लेंगे।
और अब हम भुजिया बना लेते हैं। इसके लिए मैंने तेल लिया है। तेल को हमें मीडियम गरम करना है। तो तेल हमारा मीडियम गरम हो चुका है। तो अब हम इस तरीके से इसे घुमाते हुए तेल के अंदर डालेंगे। तो हमें चारों तरफ डालना है और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। इसको तलने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारे झाग आ रहे हैं। जैसे जैसे तलने लगेगा इसमें झाग धीरे धीरे कम होने लगेंगे। तो मैंने इसे एक बार के लिए पलट दिया है और अब आप देख सकते हैं कि इसमें झाग काफ़ी कम हो चुके हैं और इनका कलर भी हल्का हल्का ब्राउन हो चुका है। इन्हें हम बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे। जब ये हल्के से ब्राउन हो जाएंगे तब हम इन्हें तेल में से निकाल लेंगे। तो आप चाहें तो इसे पेपर नैपकिन पर भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैंने अभी इसको इस ट्रे में निकाल लिया है। और अब मैं आपको दूसरी बार भी भुजिया डाल के दिखाती हूँ। तो जैसे हमने पहले डाला था वैसे ही हम इसे गरम तेल के अंदर डालेंगे। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है और जब झाग इसके अंदर कम होने लगेगा तो हम इसे एक से दो बार पलटते हुए हल्का सुनहरा यानी कि गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। बहुत ज़्यादा इसका कलर हमें डार्क नहीं करना है। तो ये वाली भुजिया भी तल कर तैयार हो चुकी है, तो इसको मैं निकाल लेती हूँ। और अब मैं आपको दूसरा तरीका दिखाती हूँ कि हमें Aloo bhujia कैसे बनाना है। इसके लिए मैंने एक ग्रेटर लिया है, ये छोटे साइज़ का ग्रेटर है और इसके छेद भी काफ़ी छोटे होते हैं। और इसके ऊपर हम आलू और बेसन के मिक्सचर को रखेंगे और हल्के हाथों से घसेंगे। जैसे हम आलूओं को कद्दूकस करते हैं वैसे ही हमें इसे घसना है। आप देख सकते हैं कितनी इजीली ये तेल के अंदर गिर रहा है। ये वाली भुजिया का साइज़ जो हमने पहले वाली भुजिया बनाई है उससे मोटा है, लेकिन यकीन मानिए खाने में भुजिया बहुत टेस्टी लगती है। तो मैंने इसे डाल दिया है, कढ़ाई में अब जगह भी नहीं है। आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारे झाग बन रहे हैं और अब झाग कम हो चुके हैं। तो अब हम इसे एक से दो बार पलटते हुए हल्का ब्राउन होने तक तल लेंगे। और अब आप देखिए झाग बनना बिल्कुल कम हो चुका है, तो और इसका कलर भी हल्का ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इस भुजिया को निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने दो तरीके से आज Aloo bhujia को बनाया है। दोनों ही तरीके बहुत आसान हैं और भुजिया हमारी बहुत ही क्रिस्पी और बहुत टेस्टी बनी है। वैसे तो हमने काफ़ी सारे मसाले इसके अंदर डाले हैं, लेकिन अगर आपको थोड़ा स्पाइसी खाना पसंद हो तो आप इसके अंदर चाट मसाला डाल सकते हैं। और आप इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन पर भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।